है सिस्टम सॉफ्टवेयर का कार्य क्या है? तो कंप्यूटर के इंटरनल रिसोर्सेज का नियंत्रण और समन्वय करना ये सिस्टम सॉफ्टवेयर का कार्य है। ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है? तो दोस्तों लिनक्स और एंड्रॉयड ये ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है। दो या अधिक प्रोग्राम के एक साथ प्रोसेसिंग की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो इसे मल्टी प्रोसेसिंग कहते हैं। और मल्टी प्रोग्रामिंग क्या है? एक ही प्रोसेसर का प्रयोग करते हुए एक ही कंप्यूटर सिस्टम में एक साथ दो या दो से अधिक प्रोग्रामों को चलाने की ऑपरेटिंग सिस्टम की क्षमता मल्टी प्रोग्रामिंग कहलाती है। अगला प्रश्न है, जब एक कंप्यूटर में दो प्रोसेसर लगाए जाते हैं तो उसे क्या कहा जाता है? उसे पैरेलल प्रोसेसिंग कहा जाता है। दोस्तों, आपने कंप्यूटर के आउटपुट डिवाइसेज के बारे में जान लिया। अब आइए जानते हैं प्रमुख input devices. Keyboard, joystick, scanner, mic, punch card reader, optical character reader यानी ओसीआर, टच स्क्रीन, माउस, प्रकाशी pen, mic, barcode reader, optical mark reader, digital camera और इलेक्ट्रॉनिक कार्ड रीडर, ये सभी कंप्यूटर के प्रमुख इनपुट डिवाइसेज हैं। अगला प्रश्न है, वह कंप्यूटर प्रोग्राम जो एक बार में एक प्रोग्राम अनुदेश को मशीन भाषा में अनुवादित करता है उसे इंटरप्रेटर कहते हैं। और कौन सा अनुवादक प्रोग्राम सभी स्टेटमेंट्स को एक सिंगल बैच में परिवर्तित करता है और निर्देशों के परिणामों को एकत्र करके एक नई फाइल में रखता है, इसको कंपाइलर कहा जाता है। दोस्तों, असेंबलर का कार्य क्या होता है? तो असेंबली भाषा को मशीन भाषा में परिवर्तित करना ये एक असेंबलर का कार्य है। अगला प्रश्न है, किसी सॉफ्टवेयर प्रोग्राम में कार्रवाई की जांच करने और उसमें विद्यमान गलतियों को ढूंढकर उसे ठीक करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो ये डीबगिंग कहलाता है। किसी सॉफ्टवेयर प्रोग्राम में कार्यप्रणाली को जांच करना और गलतियों को ढूंढकर ठीक करना। अगला है कि कंप्यूटर प्रोग्राम उच्च स्तरीय भाषा में लिखा जाता है। मानव द्वारा पढ़े जाने योग्य प्रोग्राम के इस अनुवाद को क्या कहा जाता है? इसको दोस्तों सोर्स कोड कहा जाता है। अगला है कि आंकिक और सांख्यिकी गणनाओं यानी न्यूमेरिकल एंड स्टैटिस्टिकल कैलकुलेशन के लिए सर्वाधिक प्रयुक्त एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कौन सा है? ये है स्प्रेडशीट। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है कि उच्च स्तरीय भाषा या हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे गए प्रोग्राम को ट्रांसलेट करने के लिए कंपाइलर का प्रयोग किया जाता है। डीओएस द्वारा प्रयुक्त वर्ड प्रोसेसर जिसका उपयोग प्रोग्राम या अनुदेशों को लिखने के लिए होता है, इसको क्या कहा जाता है? इसको वर्ड पैड कहा जाता है। शब्द संसाधन या वर्ड प्रोसेसिंग में किया जाने वाला सॉफ्टवेयर क्या है? तो M S Word, Word Star और पेज मेकर, ये सब वर्ड प्रोसेसिंग में किए जाने वाले, प्रयोग किए जाने वाले सॉफ्टवेयर हैं। अगला प्रश्न है, एप्लीकेशन प्रोग्राम की फाइलों में प्रयोग होने वाला एक्सटेंशन नेम क्या है? E X E. E X E दोस्तों एप्लीकेशन प्रोग्राम की फाइलों में प्रयोग होने वाला एक्सटेंशन नेम है।
अगला प्रश्न है एम एस वर्ड 2007 में अधिकतम कितने साइज़ की फ़ाइल हो सकती है? तो अधिकतम 512 मेगाबाइट की फ़ाइल हो सकती है एम एस वर्ड 2007 में। दोस्तों, कंप्यूटर प्रोग्राम की गलतियों को क्या कहा जाता है? तो ये बग्स कहे जाते हैं। और एम एस वर्ड 2010 में कितने रिबन टैब हैं? तो कुल सात रिबन टैब हैं एम एस वर्ड 2010 में। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस प्रकार का सॉफ्टवेयर मुफ़्त वितरित होता है, लेकिन कुछ समय बाद प्रयोग जारी रखने के लिए प्रयोक्ता को कुछ रकम अदा करनी पड़ती है, इसको शेयरवेयर कहा जाता है। कंप्यूटर को स्टार्ट या रीस्टार्ट करने पर क्या होता है? तो उस समय बूटिंग प्रक्रिया होती है जब कंप्यूटर को स्टार्ट या रीस्टार्ट किया जाता है। आइए देखते हैं कंप्यूटर में प्रयुक्त होने वाली महत्वपूर्ण इकाइयों के संबंध में। एक निबल चार बिट के बराबर होता है, एक बाइट आठ बिट, एक किलोबाइट एक हज़ार चौबीस बाइट के बराबर होती है, एक मेगाबाइट एक हज़ार चौबीस किलोबाइट, एक गीगाबाइट एक हज़ार चौबीस मेगाबाइट, एक टेराबाइट एक हज़ार चौबीस जीबी के बराबर होती है। दोस्तों, एक पेंटाबाइट एक हज़ार चौबीस टीबी के बराबर और एक एक्साबाइट एक हज़ार चौबीस पेंटाबाइट के बराबर होता है। एक जेजाबाइट यानी वन जेड बी ये एक हज़ार चौबीस एक्साबाइट के बराबर है और एक योटाबाइट ये एक हज़ार चौबीस जेटाबाइट के बराबर होता है। तो ये छोटे से लेकर बड़े तक महत्वपूर्ण कंप्यूटर के मेमोरी की इकाइयाँ आपने देखा। अगला प्रश्न है दोस्तों, द्विआधारी या बाइनरी संख्याएँ कौन सी हैं? तो ज़ीरो और वन बाइनरी संख्याएँ हैं। एक बाइट कितने अंकों का बना होता है? तो आठ द्विआधारी अंकों का, यानी आठ बाइनरी संख्याओं का बना होता है एक बाइट। सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर का मिश्रण क्या है? तो फर्मवेयर सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर का मिश्रण है। दोस्तों, माउस के दो मानक बटनों के बीच स्थित एक व्हील होता है, इसका प्रयोग क्यों किया जाता है? तो इसका प्रयोग पेज को स्क्रॉल करने के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न है, रोम यानी रीड ओनली मेमोरी में अस्थायी रूप से सेव किया गया प्रोग्राम जो कंप्यूटर के निर्देशों को स्वमेव कार्यान्वित करना प्रारंभ कर देता है, इसे क्या कहा जाता है? तो इसे बायोस कहा जाता है। कंप्यूटर पर स्थित किसी प्रोग्राम को हटाने के लिए क्या कमांड दिया जाता है? उसको दोस्तों अनइंस्टॉल किया जाता है। जब कंप्यूटर को बंद स्थिति से चालू किया जाता है तो इसे क्या कहे, कहते हैं? इसको कोल्ड बूट कहा जाता है। और पब्लिक डोमेन सॉफ्टवेयर कौन सा है? दोस्तों इंटरनेट पर मुफ़्त में उपलब्ध सॉफ्टवेयर को पब्लिक डोमेन सॉफ्टवेयर कहा जाता है।
इंटरनेट पर प्रयुक्त कंप्यूटर भाषा कौन सी होती है? ये जावा होती है। और दोस्तों, किसी टास्क को कंप्यूटर द्वारा पूरा करने के लिए स्टेप बाय स्टेप जो समूह है उसको एल्गोरिथम कहा जाता है। एड्रेस रेजोल्यूशन प्रोटोकॉल यानी ए ए पी का प्रयोग किया जाता है। तो I P पते या इंटरनेट प्रोटोकॉल पते मेल खाता में तक पहुँचाने और ढूँढने में एड्रेस रेजोल्यूशन प्रोटोकॉल का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, किसी कंप्यूटर प्रोग्राम में बच्चों द्वारा प्रयुक्त भाषा प्राय कौन सी होती है? तो ये भाषा होती है लोगो। और सबसे ज़्यादा प्रयोग में आने वाला यूनिकोड है, जो प्रत्येक कैरेक्टर को आठ बिट कोड के रूप में निरूपित करता है। कंप्यूटर जिस भाषा को समझता और निष्पादित करता है उसे क्या कहा जाता है? इसे मशीन लैंग्वेज या मशीनी भाषा कहा जाता है। कंप्यूटर जिस भाषा को समझता और निष्पादित करता है। अगला है दोस्तों, डाटा को छोटे से बड़े आकार के अनुसार प्रदर्शित करने का सही क्रम जो है वो है पहले बिट, उसके बाद कैरेक्टर, फिर फील्ड, उसके बाद रिकॉर्ड, फिर फाइल और उसके बाद डेटाबेस आता है। आइए जानते हैं प्रमुख उच्च स्तरीय भाषाओं के बारे में। दोस्तों, फोरट्रान जो है ये फार्मूला ट्रांसफर है, अल्गोल अल्गोरिथम लैंग्वेज है, COBOL common business oriented language, Logo यानी लॉजिक ओरिएंटेड लैंग्वेज, बेसिक जो है वो beginners all purpose symbolic instruction code, Prolog भाषा जो है दोस्तों ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, इसके अलावा सी, सी प्लस प्लस और पास्कल ये जो हैं प्रमुख उच्च स्तरीय भाषाएँ हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, डाटा को लॉजिकल सीक्वेंस में अरेंज करने को क्या कहा जाता है? इसको सॉर्टिंग कहते हैं। डीबीएमएस में डाटा निरूपित किया जाता है किस रूप में? तो टेबल के रूप में डाटा निरूपित किया जाता है। डेटाबेस में प्राइमरी की का उद्देश्य क्या होता है? दोस्तों, रिकॉर्ड का यूनिक ढंग से पहचान करना डेटाबेस में प्राइमरी की का उद्देश्य है। कोबाल में सीओ का अर्थ क्या होता है? तो कॉमन ओरिएंटेड एल्गोरिदम लैंग्वेज जो होता है ये कोबाल में सीओ का अर्थ होता है। सबसे धीमा इंटरनेट कनेक्शन सेवा किसका है? डायल अप सर्विस, ये सबसे धीमी इंटरनेट कनेक्शन सेवा है। टपल क्या होता है दोस्तों? तो ये टेबल की एक रो को टपल कहा जाता है। सी बैंड ट्रांसमिशन में किसका प्रयोग होता है? छह गीगाहर्ट्ज, छह गीगाहर्ट्ज आवृत्ति का प्रयोग सी बैंड ट्रांसमिशन में किया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसी सॉफ्टवेयर प्रोग्राम को secondary storage media hard disk में कॉपी करना सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन कहलाता है।
अगला प्रश्न है, किस कार्ड से आपका कंप्यूटर नेटवर्क के अन्य कंप्यूटरों से जुड़ सकता है? तो ये होता है नेटवर्क इंटरफेस कार्ड। इसके द्वारा आपका कंप्यूटर अन्य कंप्यूटरों से भी जुड़ सकता है। नेटवर्क पर पब्लिक एक्सेस को अवरुद्ध करते हुए प्राइवेट कंपनी वाइड नेटवर्क का उदाहरण क्या है? तो यह है इंट्रानेट। कंप्यूटर डाटा को भेजता और प्राप्त करता है डिजिटल सिग्नल के रूप में कंप्यूटर डाटा को भेजता है और प्राप्त करता है। सी प्लस या सी प्लस प्लस क्या है? तो ये एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है दोस्तों। अगला है फिशिंग ट्रैप क्या कहलाता है? फिशिंग ट्रिप क्या कहलाता है? दोस्तों, अपनी गलत पहचान बताकर किसी गोपनीय सूचना को प्राप्त करने का प्रयास करना फिशिंग ट्रिप कहलाता है। बेतार नेटवर्क स्थापित करने के लिए कौन सी प्रौद्योगिकी प्रयोग की जाती है? तो ब्लूटूथ। कंप्यूटर नेटवर्क में कनेक्टिंग डिवाइस कौन सा है? राउटर, हब और स्विच जो होते हैं, ये कंप्यूटर में कनेक्टिंग डिवाइस होते हैं। दो नेटवर्कों को आपस में जोड़ने वाला कंप्यूटर क्या कहलाता है? इसको गेटवे कहा जाता है। अगला प्रश्न है, किसी वायरलेस नेटवर्क की रेंज 50 किलोमीटर तक हो सकती है वाई मैक्स के प्रयोग के द्वारा। दोस्तों, टेलनेट क्या है? तो ये एक टेक्स्ट आधारित कंप्यूटर प्रोटोकॉल है जिसको टेलनेट कहा जाता है। दोस्तों, प्रोग्रामर कौन होता है? तो एक कंप्यूटर विशेषज्ञ जो सॉफ्टवेयर तैयार करता है, उसकी जांच करता है, वो प्रोग्रामर कहलाता है। अगला प्रश्न है, किसी संगठन के वेबसाइट का डॉट कॉम किसको सूचित करता है? तो ये कॉमर्शियल वेबसाइट को सूचित करता है। ईथरनेट किसका उदाहरण है? तो लेन का उदाहरण है ईथरनेट। इंटरनेट पर प्रयुक्त स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल क्या है दोस्तों? टीसीपी यानी ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और आईपी यानी इंटरनेट प्रोटोकॉल, ये इंटरनेट पर प्रयुक्त स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल हैं। अगला प्रश्न है, हाइपर लिंक क्या है? तो दोस्तों, किसी वेब पेज पर स्थित वह शब्द जिस पर क्लिक करने से कोई दूसरा डॉक्यूमेंट या वेब पेज खुलता है, उसको हाइपर लिंक कहा जाता है। सामान्यतः वेब एड्रेस स्थित होता है यूआरएल यानी यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर में सामान्यतः वेब एड्रेस स्थित होता है। विंडोज में एम ई का अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ होता है मिलेनियम। और यूआरएल में URL H T T P dot W W W में एच टी टी पी क्या होता है? तो दोस्तों, एक ट्रांसफर प्रोटोकॉल होता है हाइपर एच पी टी टी जो होता है तो हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल होता है। किसी वेबसाइट पर पाए जाने वाले दस्तावेजों को क्या कहा जाता है? इसे वेब पेज कहते हैं। और एक सॉफ्टवेयर जो यूजर को इंटरनेट सर्फ करने देता है उसे सर्च इंजन कहा जाता है। दोस्तों, ब्राउजर पर किसी टैब को बंद करने के लिए कीबोर्ड का शॉर्टकट कौन सा है? तो किसी टैब को बंद करने का शॉर्टकट है कंट्रोल प्लस डब्ल्यू।
इंटरनेट से संबंधित होस्ट शब्द का अर्थ क्या है? तो वो कंप्यूटर जो इंटरनेट से जुड़ा हो उसे होस्ट कहा जाता है। और जंक या अवांछित विज्ञापन को या जंक या अवांछित विज्ञापन वाले ईमेल को क्या कहा जाता है? इसको स्पैम कहा जाता है। प्रॉक्सी सर्वर का उपयोग किया जाता है तो दोस्तों अनाधिकृत उपयोगकर्ताओं के खिलाफ सुरक्षा प्रदान करने के लिए प्रॉक्सी सर्वर का प्रयोग किया जाता है। कौन सा वायरस फ्लॉपी डिस्क में ड्राइव में रह गए फ्लॉपी डिस्क से आता है? तो यह बूट सेक्टर वायरस। इंटरनेट से जुड़ा प्रत्येक कंप्यूटर एक अद्वितीय चर भाग की स्ट्रिंग द्वारा पहचाना जाता है दोस्तों, जिसको आईपी एड्रेस कहा जाता है। मल्टीमीडिया में क्या-क्या चीज़ें शामिल होती हैं? तो टेक्स्ट, ग्राफिक्स, एनिमेशन, ऑडियो और वीडियो सभी मल्टीमीडिया में शामिल होता है। डिजिटल फोटो और स्कैन किए गए इमेज को बीएमपी, जेपीजी, जीआईएफ आदि जैसे एक्सटेंशन के साथ किस रूप में स्टोर किया जाता है? तो ये बिटमैप ग्राफिक्स के रूप में स्टोर किया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, वीडियो प्रोसेसर जो चित्रों को स्टोर और प्रोसेस करता है वो होता है तो ये बीजीए मेमोरी में। और किसी वेबसाइट पर सूचना को देखने के लिए प्रयोग किया जाने वाला प्रोग्राम क्या कहलाता है? तो दोस्तों इसे वेब ब्राउजर कहते हैं। फाइल नेम एक्सटेंशन का प्रयोग कहाँ होता है? तो फाइल टाइप आइडेंटिफाई करने के लिए फाइल नेम एक्सटेंशन का प्रयोग होता है। और अगला प्रश्न है कि एक डायरेक्टरी के अंदर विद्यमान डायरेक्टरी क्या कहलाती है? उसे सब डायरेक्टरी कहा जाता है। दोस्तों एमएस वर्ड प्रोग्राम किया जाता है तो टेक्स्ट डाटा के संशोधन या प्रोसेसिंग के लिए एमएस वर्ड प्रोग्राम का प्रयोग किया जाता है। एमएस वर्ड प्रोग्राम में कंट्रोल प्लस एन का प्रयोग किस लिए किया जाता है? नया डॉक्यूमेंट खोलने के लिए, और जिसमें बटन और मेन्यू दोनों शामिल हैं और जो अधिक बार प्रयोग करने वाले कमांड्स प्रदान करता है उसे क्या कहा जाता है? उसे टूल बार कहा जाता है। अगला है कंप्यूटर में एक ही समय पर एक से अधिक माध्यमों के लिए प्रयोग किए जाने का तरीका मल्टीमीडिया कहलाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, एमएस ऑफिस प्रोग्राम में कंट्रोल प्लस you shortcut क्या करता है? तो ये सिलेक्ट किए गए टेक्स्ट को अंडरलाइन करता है। कंट्रोल प्लस यू, यू का अर्थ होता है अंडरलाइन। अगला प्रश्न है वर्ड प्रोग्राम में कंट्रोल प्लस एफ शॉर्टकट की किसके लिए प्रयोग होता है? तो ये फाइंड और रिप्लेस डायलॉग बॉक्स खोलने के लिए दोस्तों ये कंट्रोल प्लस एफ का प्रयोग किया जाता है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में कंट्रोल प्लस जेड शॉर्टकट किसके लिए प्रयुक्त होता है? अनडू, U N D O करने के लिए, अनडू करने के लिए कंट्रोल प्लस जेड का प्रयोग होता है। वर्ड डॉक्यूमेंट में पेज ब्रेक इंसर्ट करने के लिए क्या विकल्प है? तो इंसर्ट पेज ब्रेक या कंट्रोल प्लस इंटर, ये पेज ब्रेक करने के लिए विकल्प है।
दोस्तों, भारत द्वारा विकसित प्रथम स्वदेशी कंप्यूटर जो था ये परम था और इसका विकास सी डैक यानी centre for development of advance computing Pune के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है, एमएस ऑफिस प्रोग्राम में कॉपी किए गए कंटेंट को डॉक्यूमेंट में पेस्ट करने के लिए कौन सी की प्रयोग की जाती है? तो कंट्रोल प्लस we. Computer को हैकर से बचाने के लिए क्या इंस्टॉल करना चाहिए? फायरवॉल। और वर्ड एप्लीकेशन प्रोग्राम को बंद करने के लिए क्या किया जाता है? तो अल्ट प्लस एफ फोर या फाइल क्लोज या फाइल एग्जिट या विंडो में एक्स बटन जो होता है, ये वर्ड एप्लीकेशन प्रोग्राम को बंद करने के लिए किया जाता है। दोस्तों, एक छोटे भौगोलिक क्षेत्र में आपस में जुड़े हुए कंप्यूटरों और पेरिफेरल के छोटे समूह को लैन यानी line area local area network कहा जाता है। अब आइए जानते हैं एक्सेल में प्रयोग होने वाले कीबोर्ड शॉर्टकट। एरो की ये वर्तमान सेल से एक सेल दाएं बाएं ऊपर नीचे जाने के लिए, इंटर वर्तमान सेल से एक सेल नीचे जाने के लिए, अल्ट प्लस इंटर उसी सेल में एक नई लाइन स्टार्ट करने के लिए, कंट्रोल प्लस स्पेस बार वर्तमान सेल के पूरे बार को सिलेक्ट करने के लिए और शिफ्ट प्लस स्पेस बार ये वर्तमान सेल के पूरे रो को सिलेक्ट करने के लिए प्रयोग किया जाता है। होम होम बटन जो है ये किसी रो के आरंभ में जाने के लिए होता है। कंट्रोल प्लस होम वर्कशीट के आरंभ में ए वन सेल में जाने के लिए कंट्रोल प्लस होम का प्रयोग किया जाता है। कंट्रोल प्लस इंड ये वर्कशीट के अंतिम सेल में जाने के लिए और कंट्रोल प्लस पेज डाउन ये अगले नेक्स्ट वर्कशीट में जाने के लिए शॉर्टकट प्रयोग किया जाता है। Control plus G go to किसी विशेष सेल में जाना, कंट्रोल प्लस पेज अप पिछले वर्कशीट में जाना, टैब का प्रयोग वर्तमान सेल से एक सेल दाएं जाना, कंट्रोल प्लस एन नया वर्कबुक खोलने के लिए और control plus D file down यानी वर्तमान सेल के नीचे के सेल में वहीं डेटा डालने के लिए कंट्रोल प्लस डी का प्रयोग होता है। कंट्रोल प्लस आर ये फिल राइट यानी वर्तमान सेल के ठीक नीचे सेल में वही डेटा डालने के लिए प्रयोग किया जाता है। शिफ्ट प्लस टैब का प्रयोग वर्तमान सेल से एक सेल बाएं जाने के लिए और कंट्रोल प्लस ओ का प्रयोग पहले से बनाए गए वर्कबुक को खोलने के लिए, कंट्रोल प्लस डब्ल्यू वर्तमान विंडो को बंद करने के लिए और कंट्रोल प्लस टैब एक वर्कबुक से दूसरे वर्कबुक में जाने के लिए प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, जब कंप्यूटर पर कोई नया प्रोग्राम इंस्टॉल किया जाता है तो यह किस मेन्यू में जुड़ता है? ये ऑल प्रोग्राम मेन्यू में जुड़ता है। एक्सेल वर्कबुक संग्रह किसका है? दोस्तों, एक्सेल वर्कबुक जो है ये वर्कशीट का संग्रह होता है। एम एस एक्सेस एक प्रोग्राम है डेटाबेस का और एक्सेल के एक रो में इंसर्टन पॉइंट को एक सेल से दूसरे सेल में ले जाने के लिए टैब बटन का प्रयोग किया जाता है।